नमस्कार साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आप जी Shirdi दर्शन यात्रा संबंधित समस्त जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। अतः कृपया करके वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस दर्शन यात्रा पर जाने से पूर्व आपको साईं बाबा संस्थान की ऑथेंटिक वेबसाइट पर जाकर सर्वप्रथम अपने लिए रूम की बुकिंग करनी है। आप उनकी वेबसाइट के माध्यम से दो सौ रुपये से लेके छः सौ रुपये तक का रूम आसानी से बुक कर सकते हैं। इसके अलावा आप Shirdi में अपने बजट के अनुसार होटलों आदि में भी स्टे कर सकते हैं। इसी वेबसाइट के माध्यम से आप महज बीस रुपये में डोरमेट्री या कहें सिंगल बेड की बुकिंग कर सकते हैं, जो अकेले दर्शन यात्रा पर जाने वाले तीर्थ यात्रियों के लिए सबसे अच्छा साधन होता है। गूगल मैप पर साईं आश्रम टू सर्च करने पर आपको साईं आश्रम धर्मशाला की एग्जैक्ट लोकेशन मिल जाएगी। वहीं पर यह डोरमेट्री स्थित है, जो कि ठीक साईं प्रसादालय के पीछे है, इसलिए आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। मैंने अपनी दर्शन यात्रा की शुरुआत दिनांक ग्यारह आठ दो हज़ार चौबीस को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से रात को दस पंद्रह पर चलने वाली गाड़ी संख्या बाईस चार सौ छप्पन के माध्यम से की, जिसके जरिए मैं अगले दिन शाम को साढ़े सात बजे के आसपास साईं नगर Shirdi रेलवे स्टेशन पहुंच गया। रेलवे स्टेशन से मैं शेयरिंग ऑटो में बैठकर आसानी से साईं प्रसादालय के पास पहुंच गया। वहां मैंने सर्वप्रथम भोजन प्रसादा चखा और पैदल ही साईं आश्रम टू में बनी डोरमेट्री की तरफ चला गया। मैंने अपने पूरे जीवन काल में डोरमेट्री की ऐसी सुंदर व्यवस्था पहले सोमनाथ ज्योतिर्लिंग ट्रस्ट में ही देखी थी, परंतु साईं संस्थान की डोरमेट्री व्यवस्था ने मुझे अच्छा खासा प्रभावित किया। यहाँ पर न केवल रुकने की सुंदर व्यवस्था है और साथ में आपको तीन रुपये में चाय और पाँच रुपये में नाश्ते की भी सुविधा उपलब्ध है। यही नहीं, मंदिर जाने के लिए आपको संस्थान की तरफ से निःशुल्क बस यात्रा भी उपलब्ध कराई जाती है। इसी डोरमेट्री में मेरी मुलाकात अभिषेक गाडगे और उनके साथियों के साथ हुई, जिनके साथ मैं अगले दिन गेट नंबर सात से साईं मंदिर के दर्शन करने आगे बढ़ गया। वहाँ मैंने साईं मंदिर, साईं बाबा समाधि स्थल, साईं की चावड़ी, द्वारका माई तथा साईं म्यूजियम आदि के दर्शन किए और फिर हम दोपहर के समय साईं प्रसादालय वापस लौट आए। वहाँ पे भोजन प्रसादा ग्रहण करने के उपरांत मैं वहाँ से आगे शनि शिंगणापुर की यात्रा पर आगे बढ़ गया। जिप्सी वाले ने मुझसे महज दो सौ रुपये आने जाने का किराया लिया। Shirdi से शनि शिंगणापुर की दूरी पिचहत्तर किलोमीटर है। आपको आने जाने में कम से कम चार से पाँच घंटे का समय लग सकता है। दर्शन यात्रा संपन्न करने में मुझे शाम हो गई और शाम को सात से आठ बजे के करीब मैं अभिषेक गाडगे और उनके साथियों के साथ Shirdi बस स्टैंड के साथ बने खंडोबा मंदिर के दर्शन करने चला गया। इस तरह मैंने अपनी Shirdi यात्रा को संपन्न किया। अगले दिन मैं Shirdi बस स्टैंड से नासिक जाने वाली बस में बैठकर अपने आगे की यात्रा की तरफ रवाना हो गया। धन्यवाद।